Hello guys, SK11 EXPERT channel में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं यहां पर कवर करने वाला हूं NSW versus OSW के बीच में जो आपको वुमेन सुपर स्मैश का मैच खेला जाता दिखेगा Dream 11 का। मैं गाइज इस वीडियो में इसी मैच को कवर करने वाला हूं। मैं आपको आज की इस वीडियो में क्या क्या प्रीव्यू देने वाला हूँ वो आप पहले देख लें। मैं आपको पहले पिच रिपोर्ट बताऊंगा, स्क्वाड बताऊंगा दोनों टीम्स की, playing 11, important players, captain vice captain option, small league grand league दोनों के लिए, लास्ट ईयर के स्टैट्स और रिसेंट दोनों मैचेस के परफॉर्मेंस जो कि दोनों टीम्स ने खेले हैं। और साथ ही में गाइज मैं आपको जीएल की टिप्स भी देने वाला हूं जो कि मैं आपको बिल्कुल लास्ट में दूंगा। तो गाइज ये सब चीज़ें आज की प्रीव्यू में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए गाइज फटाफट से हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले पिच रिपोर्ट पर चलते हैं। तो गाइज जो ये पिच है वो सेम पिच है जो कि लास्ट नाइट यहाँ पर मैच हुए, दो मैचेस हुए हैं लास्ट नाइट इस पिच पर। तो यहाँ पर जो और दोनों जो मैचेस हुए हैं उसमें टीम बैट टीम ने पहले बॉलिंग किया है और चेस काफ़ी आसानी से किया है और पहले इनिंग में यहाँ पर टोटल कुछ खास नहीं बना है। तो गाइज यहाँ पर जो इस मैच में टीम टॉस जीतेगी वो यहाँ पर बॉलिंग ही लेना चाहेगी। लेकिन गाइज एक ध्यान रखिए बात, यहाँ पर वुमेंस के मैच में आपको 130 से 140 रन देखने को मिल सकते हैं, उससे ज़्यादा आप एक्सपेक्ट मत कीजिएगा। वो तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे रन बनते हैं, लेकिन आप 130 से 140 का लगभग स्कोर यहाँ पर मान सकते हैं। और गाइज मुझे लगता है चेसिंग भी यहाँ पर ईजी रह सकता है और गाइज स्पिनर को भी यहाँ पर मदद मिल सकती है, क्योंकि ह्यूज पिच है तो स्पिनर को मदद मिल सकती है। अब चलिए गाइज मैं आपको यहाँ पर पहले क्या करता हूँ, पहले मैं आपको स्क्वाड के बारे में बता दूँ। तो यहाँ पर जो NSW की टीम है उसने आज ही एक मैच खेला है, तो उनका सेम ही स्क्वाड है जो कि आपको कल खेलता दिखेगा। तो गाइज ये आप यहाँ पर ओटैगो स्पार्क्स वुमेन का स्क्वाड देख सकते हैं। ये इस साइड गाइज मेन का स्क्वाड है, ये वुमेन का स्क्वाड है, आप देख सकते हैं सेम ही स्क्वाड है गाइज। और मुझे लगता है सेम ही आपको Playing 11 भी देखने को मिलेगी। यहाँ पर जो सैफरॉन विल्सन है यही बाहर रहती है टीम से और बाकी ग्यारह प्लेयर खेलते हैं। अगर टीम चाहेगी तो विल्सन को मौका दे सकती है यहाँ पर ओल्डर शो की जगह पर, क्योंकि ओल्डर शो कुछ खास नहीं कर पाई है। अब चलिए गाइज मैं आपको रिसेंट दोनों मैचेस की परफॉर्मेंस दोनों टीम्स की दिखा देता हूँ। ये आप यहाँ पर NSW का यहाँ पर परफॉर्मेंस देख सकते हैं, Playing 11 और परफॉर्मेंस दोनों मैचेस का। ये गाइज पहले मैच का यहाँ पर परफॉर्मेंस है, देख लीजिए। बैटिंग, ये बैटिंग का है गाइज, ये बॉलिंग का है। ये जो दूसरा मैच का परफॉर्मेंस है जो कि आज ही हुआ है रिसेंट मैच का, आप ये बैटिंग का परफॉर्मेंस देख सकते हैं और ये आप बॉलिंग का परफॉर्मेंस देख सकते हैं। वहीं गाइज हम दूसरी टीम के बारे में बात करें ओटा, ओटैगो स्पार्क्स की, तो गाइज ये आप ओटैगो स्पार्क्स के पहले मैच का परफॉर्मेंस देख सकते हैं बैटिंग का, ये बॉलिंग का आप देख सकते हैं, और ये दूसरे मैच का आप परफॉर्मेंस देख सकते हैं बैटिंग का, और ये आप यहाँ पर बॉलिंग का दूसरे मैच का परफॉर्मेंस देख सकते हैं। गाइज यहाँ पर जो NSW की टीम है ये दो मैच में दोनों जीत कर आ रही है, वहीं पर जो ओटैगो स्पार्क्स की टीम है वो दोनों मैच यहाँ पर हार कर आ रही है। तो यहाँ पर जो ज़्यादा चांसेस रहेगा जीतने का वो यहाँ पर NSW का रहने वाला है। तो आप ज़्यादा टीम जीएल में इनके फेवर में कर सकती है, कर सकते हैं। ये भी आपके लिए एक जीएल की टिप्स बनती है। अब चलिए गाइस मैं आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बता देता हूँ। तो ये गाइस रिसेंट मैच है जो कि आज ही हुआ है यहाँ पर NSW का। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं, मैं मैं आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कुछ बता देता हूँ। हैली डे जो टीम की कैप्टन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओपनिंग करेगी और साथ ही में चार ओवर इन्होंने बॉलिंग भी की है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगी। उसके अलावा गर्रे, जिनका मैं अभी आपको स्टैट्स दिखाऊंगा नीचे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूजीलैंड की इंटरनेशनल प्लेयर है तो ये इंपॉर्टेंट रहेगी। रिचर्डसन इंपॉर्टेंट रहेगी, आयरलैंड की इंटरनेशनल प्लेयर है और काफ़ी अच्छी ऑलराउंडर है, इंपॉर्टेंट रहेगी। लियोडन डेविस इंपॉर्टेंट रहेंगी, ये भी ऑलराउंडर काफ़ी अच्छी है, पिछले साल तक टीम की कैप्टन थी। एन एच पटेल काफ़ी अच्छा कर रही है, ये भी एक ऑलराउंडर है, चार ओवर बॉलिंग भी कर रही कर रही है और यहाँ पर छठे नंबर पर बैटिंग भी कर रही है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगी। और गाइज यहाँ पर एंडरसन भी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो गाइज जो ऊपर से यहाँ पर आपको छः प्लेयर दिख रहे हैं, ये छः प्लेयर्स स्मॉल लीग के लिए और ग्रैंड लीग के लिए भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आप ग्रैंड लीग में चाहे तो एंडरसन और एन एच पटेल पर रिस्क ले सकते हैं, लेकिन आप हैलीडे, गरे, रिचर्डसन और लियोडन डेविस को स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग किसी भी टीम में ड्रॉप ना करें। चारों टीम की सबसे मेन प्लेयर बनती है। वहीं गाइज अगर मैं आपको बॉलिंग से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताऊं तो गाइज यहाँ पर हिप्स इंपॉर्टेंट है। गाइज सार्सफील्ड भी काफ़ी अच्छी बॉलर बॉलर है। मैं अगर पिछले साल का आपको स्टैट्स दिखाऊंगा तो आपको पता चलेगा, लेकिन इनको चार ओवर नहीं मिल रहे तो इसलिए मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं बता रहा हूँ, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए अच्छी पिक है, आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। तो ये गाइस इंपॉर्टेंट प्लेयर NSW की तरफ से रह सकते हैं। OSW की तरफ से मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करूं तो इनकी तरफ से गाइस यहाँ पर जो टॉप स्कोरर है वो यहाँ पर पीएम इंग्लिश रही है, तो वो इंपॉर्टेंट रह सकती है। लेकिन गाइस मैं एक रिस्क लेने वाला हूँ इस मैच में, वो क्या है मैं आपको जब टीम दिखाऊंगा तब आपको पता चल जाएगा। केटी मार्टिन न्यूजीलैंड की इंटरनेशनल विकेट कीपर अभी तक अच्छा नहीं कर पाई है, दोनों मैच में फ्लॉप रही है। दूसरे मैच में उन्होंने तीन रन बनाए और पहले मैच में जीरो, लेकिन बहुत अच्छी प्लेयर है और इस मैच में मुझे लगता है अच्छा कर सकती है। वहीं हैली जैनसन मेरे हिसाब से सूजी बेट्स के एब्सेंट में टीम की सबसे मेन प्लेयर है, जिन्होंने अभी तक बहुत ख़राब परफॉर्मेंस किया है, बॉलिंग के साथ तो बहुत बुरा है और बैटिंग के साथ भी, लेकिन गाइज ये भी बहुत अच्छी प्लेयर है, न्यूजीलैंड के इंटरनेशनल प्लेयर है, तो ये भी आपको अच्छा करती दिख सकती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है।
उसके अलावा गाइज ब्लैकली का ओडीआई का रिकॉर्ड अच्छा है, मैं आपको स्टैट दिखाऊंगा तो आपको पता चलेगा, तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर जेम्स का कुछ खास नहीं है, इनको आप मत ट्राई कीजिएगा, भले ही इन्होंने चौबीस रन किए हैं लेकिन ये उनका कुछ स्टैट्स खास नहीं है। वहीं पर गाइज कार्सन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बनती है because ये बैटिंग भी आकर कर रही है और साथ में बॉलिंग भले ही दो ओवर कर रही है लेकिन अच्छी प्लेयर है, तो ये भी इंपॉर्टेंट बनेगी। उसके अलावा बॉलिंग की बात करें गाइज तो यहाँ पर ईमा ब्लैक ठीक है, आप उनको ट्राई कर सकते हैं, ठीक ठाक से ऑप्शन आपके लिए रहने वाली है। गाइज यहाँ पर लो को काफ़ी लोग ट्राई करेंगे, आप लो को भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। सॉरी गाइज एक एडम्स जो प्लेयर है है। अब चलिए गाइज मैं आपको फटाफट से स्टैट्स दिखा देता हूँ दोनों टीम्स के। तो ये गाइज आप यहाँ पर NSW के Key Players के स्टैट देख सकते हैं। ये गाइज आपको जो Key Players के स्टैट दिख रहे हैं ये पिछले साल के वुमेन सुपर स्मैश के हैं। और ये जो गाइज यहाँ पर हैली बर्टन जॉनसन सील्ड का स्टैट दिख रहा है वो रिसेंट जो अभी यहाँ पर ओडीआई मैचेस हुए डोमेस्टिक उसके स्टैट्स है। आप देख सकते हैं हैली डे का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। पहले मैच में भी मैंने आपको बोला था, मैंने कैप्टन भी किया था, भले ही हम हार गए थे, मैं भी पूरा हारा था, लेकिन हैली डे बहुत अच्छी प्लेयर है और किसी न किसी मैच में ज़रूर यहाँ पर अच्छा कर सकती है और ओपन के साथ चार ओवर भी कर रही है, तो आप इन पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। वहीं पर गाइज ये आप यहाँ पर NSW के Key Players के स्टैट देख सकते हैं। पॉली इंग्लिश का आप ओडीआई का स्टैट्स है, केटी मार्टिन का गाइस पिछले साल का यहाँ पर सुपर स्मैश का स्टैट्स है, जेनसन का आप स्टैट देख सकते हैं पिछले साल का काफ़ी अच्छा है, ब्लैके का यहाँ पर ओडीआई के स्टैट देख सकते हैं इस साल का काफ़ी बेहतरीन है, ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए अच्छी ऑप्शन रहेगी। कार्सन पिछले साल काफ़ी अच्छा इन्होंने बॉलिंग किया था, आप देख सकते हैं। ईमा ब्लैक भी ठीक है। वहीं जो बेंच पर एक प्लेयर है बिल्सन, अगर उनको मौका मिलता है तो उनका भी आप यहाँ पर स्टैट देख सकते हैं ओडीआई का, जो कि इसी साल का है, तो आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए गाइस अब मैं आपको यहाँ पर स्मॉल लीग की टीम दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको जीएल की टिप्स भी दे दूंगा। तो गाइस ये मेरी स्मॉल लीग की अभी के लिए टीम रहने वाली है, आप यहाँ पर टीम का प्रीव्यू देख सकते हैं। यहाँ पर विकेट कीपर में गाइज मैंने यहाँ पर सबसे बड़ा रिस्क खेला है, मैंने यहाँ पर केटी मार्टिन को पिक किया। मुझे पता है लोग पॉली इंग्लिश लेकर आएंगे, लेकिन केटी मार्टिन को क्यों मैंने क्यों पिक किया उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। Katey Martin no doubt Polly English से ज़्यादा अच्छी बैट्समैन है, इंटरनेशनल प्लेयर है, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, वेटरन है और ये गाइज विकेट कीपिंग भी कर रही है, तो ये विकेट कीपिंग के भी पॉइंट देख सकती है। वहीं गाइज अगर पॉली इंग्लिश बीस रन भी करती है और केटी मार्टिन अगर फ्लॉप भी हो जाती है तो भी हमें अगर केटी मार्टिन दो तीन स्टंप या फिर कैचेस करेगी तो पॉली इंग्लिश से ज़्यादा पॉइंट दे सकती है। इस कारण से मैं गाइज यहाँ पर केटी मार्टिन के साथ जा रहा हूँ। अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो आप पॉली इंग्लिश के साथ जा सकते हैं। बैट्समैन में गाइज मैंने तीनों यहाँ पर अच्छे मेन प्लेयर्स को पिक किया है, मैंने ज़्यादा रिस्क नहीं लिया है। और गाइज ऑलराउंडर्स भी मैंने यहाँ पर चारों अच्छे ऑलराउंडर्स को पिक किया है। वहीं पर गाइज बॉलिंग में मैंने फिर एक रिस्क लिया है, मैंने यहाँ पर ब्लैक को नहीं लिया है, जिनको सभी लेंगे, मैंने यहाँ पर कार्सन को लिया है। उसका रीज़न क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। Because guys मेरी टीम का कैप्टन है यहाँ पर हैलीडे, और हैलीडे के साथ में एंडरसन ओपनिंग करेगी, और अगर हैलीडे अच्छा परफॉर्म करेगी तो ईमा ब्लैक शुरुआत में बॉलिंग करती है, तो यहाँ पर जायज़ सी बात है कि यहाँ पर ईमा ब्लैक अच्छी बॉलिंग नहीं करेगी। यही मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पर ईमा ब्लैक का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहेगा और हैलीडे अच्छा करेगी, जिस कारण से मैंने ईमा ब्लैक को नहीं लिया है। और दूसरा रीज़न यह है कि यहाँ पर जो कार्सन है वह सातवें नंबर पर आकर बैटिंग भी कर रही है और ईमा ब्लैक बैटिंग में हमें अच्छे पॉइंट नहीं दे सकती है। कार्सन एक तरह से ऑलराउंडर है, तो हमें दुगना फायदा यहाँ पर हो सकता है, तो इस कारण से मैंने कार्सन को पिक किया है। तो गाइस जो नौ प्लेयर्स हैं, नौ प्लेयर्स तो आपको सभी के सेम देखने को मिलेगी, लेकिन गाइस जो डिफरेंस आएगा ना स्मॉल लीग में वो यही दोनों प्लेयर्स पर रहने वाला है। मैंने गाइस यहाँ पर विकेट कीपर पर दाव फेंका है और यहाँ पर बॉलर्स पर। अगर आपको सेफ जाना है तो आप सिंपली पॉली इंग्लिश और ईमा ब्लैक को ले सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूँ। अगर मैं रिस्क नहीं लूँगा तो प्रॉफिट कैसे होगी आप तो जानती हैं गाइज, मुझे रिस्क लेने में मज़ा आता है और जो मेरा दिल कहेगा वही मैं यहाँ पर करने वाला हूँ। तो गाइज आप ध्यान रखिए, आप अगर रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आप प्लीज़ चेंज कर सकते हैं। अब मैं बात करूं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, तो कैप्टनसी मैंने यहाँ पर हैलीडे को की है। भले ही यहाँ पर कैप्टनसी रिचर्डसन को सब देंगे, लेकिन मैं हैलीडे के साथ हूँ क्योंकि ओपन के साथ में ये मुझे चार ओवर बॉलिंग करके दे रही है, तो ज़्यादा बेटर यही है कि रिचर्डसन भी बेटर है। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि रिचर्डसन ख़राब प्लेयर है, लेकिन मुझे हैलीडे ज़्यादा पसंद है। उनका करेंट परफॉर्मेंस ओडीआई का मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, जिस कारण से मैं उनके साथ हूँ। और मुझे लगता है इस मैच दूसरे मैच में ये रन आउट हुई है और पहले मैच में भी शायद रन आउट हुई है, तो काफ़ी ज़्यादा अनफॉर्चुनेट है और काफ़ी अच्छी प्लेयर है। टीम की कैप्टन वैसे नहीं है, तो मैंने कैप्टनसी इनको दी है और वाइस कैप्टनसी मैंने लियोडन डेविस को दी है। आप चाहे तो रिचर्डसन को वाइस कैप्टनसी कर सकते हैं। और गाइज ऑप्शन की बात करूं तो यहाँ पर हैली जेनसन ग्रैंड लीग की सबसे बेस्ट ऑप्शन है इस मैच के लिए कैप्टनसी की। हैली जेनसन पर कोई ध्यान नहीं दे रहा, कोई कैप्टन नहीं करेगा, आप फायदा उठाकर इनको captain grand league mini grand league दोनों में आप कर सकते हैं। न्यूजीलैंड की इंटरनेशनल प्लेयर है, अच्छा कर सकती है, तो आप इनको कर सकते हैं। और केटी मार्टिन, ये दोनों प्लेयर्स पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है, इन दोनों दोनों प्लेयर्स को आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। और साथ में कैटी गरे को भी, ये भी बहुत अच्छी है, हाईएस्ट रन स्कोरर थी पिछले साल की और ये भी इंटरनेशनल प्लेयर है, तो इन तीनों प्लेयर्स को गाइस आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कीजिएगा।
तो गाइज़ ये सब टिप्स आप ध्यान में रखिए जो मैंने आपको आपको अभी जीएल की टिप्स दी है। और गाइज़ आप स्मॉल लीग कम ही खेले इन, इस मैचेस में, क्योंकि गाइज़ यहाँ पर मैचेस रिस्की है। ये मैच तो मुझे थोड़ा ठीक भी लग रहा है, लेकिन अभी जो कल परसों वाले मैचेस थे वो थोड़े रिस्की थे वुमेन सुपर स्मैश के, इसलिए मैंने वीडियो कवर नहीं किया। तो ये गाइज मैं यहाँ पर रिस्क ले रहा हूँ। अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपना कैप्टन रिचर्डसन को कर सकते हैं, और आपको प्लेयर्स भी चेंज करने हैं तो आप सिंपली मार्टिन की जगह इंग्लिश और यहाँ पर कार्सन की जगह ब्लैक कर सकते हैं। लेकिन मैं गाइज अभी के लिए स्मॉल लीग में इसी टीम के साथ जा रहा हूँ। लेकिन गाइज जो मैं आपको final team update दूंगा वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर दूंगा, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन कर लें। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप अपने टेलीग्राम में जाए, सर्च करें SK11EXPERT और हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें। ये गाइस हमारा टेलीग्राम चैनल है, final team मैं आपको यहीं पर देता हूँ। लगातार तीन मैचों से गाइस मैं यहाँ पर क्लीन स्वीप कर रहा हूँ। मैं आपको अपना रिजल्ट भी सेंड करता हूँ। ये कल बिग बैश लीग का आप रिजल्ट देख सकते हैं, क्लीन स्वीप हुई है। उसके अलावा जो मैंने आपको final team दी थी यहाँ पर सीके वर्सेस पाकिस्तान ए वाले मैच में आज सुबह में गाइस यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर छः छः सत्ताईस में मैंने आपको टीम दी थी और कैप्टन नज़ीर को मैंने किया और नज़ीर ने काफ़ी अच्छा खेला, आपने देखा ही है, और काफ़ी अच्छी हमारी विनिंग हुई, काफ़ी अच्छी क्लीन स्वीप हुई, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी मेरी विनिंग हुई। और गाइज वहीं बात करूँ मैं यहाँ पर सुपर स्मैश मेंस की, तो उसमें तो गाइज कमाल ही हो गया। अगर आप, मैंने आपको नीचे इसमें लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कि आप सी वी सी यहाँ पर रिवर्स कर सकते हैं। अगर आपने सी वी सी रिवर्स किया होगा तो आप डेफिनेटली मिनी जीएल भी जीते होंगे। ये आप रिजल्ट देख सकते हैं, मैं मात्र तीस पॉइंट से यहाँ पर मिनी जीएल से चूक गया था। तो गाइज देख सकते हैं कितनी अच्छी विनिंग मैं यहाँ पर कर रहा हूँ लगातार तीन मैचों से। तो गाइज आप भी अच्छी विनिंग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर ले। final team मैं आपको वहीं पर प्रोवाइड कर दूंगा, तो गाइज आप ज्वाइन करना ना भूलें। तो बस गाइज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर करना ना भूलें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाएँ। और गाइज आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताना ना भूलें। और।